तो बच्चों अब करेंगे हम नाइन्थ क्वेश्चन और ये काफ़ी अच्छा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। एक यूनिफॉर्म मीटर रूलर है। यूनिफॉर्म मीटर रूलर अगर आप बोलते हैं तो ये ऑब्वियसली बात है, यहाँ पे ज़ीरो सेंटीमीटर होगा, यहाँ पे हंड्रेड सेंटीमीटर होगा, ठीक है। और इसका जो मिड पॉइंट होता है वो होता है बच्चों फिफ्टी सेंटीमीटर पे। अच्छा जी, अब क्या कह रहा है कि यूनिफॉर्म मीटर स्केल है, balance horizontally on a sharp knife edge, ठीक है, horizontal on a knife edge place at 58 centimetre. देखो यहाँ पे एक मैंने एक चाकू रख दिया ऐसे कर कर, ठीक है। अब चाकू के एज पे यहाँ पर ये बैलेंस्ड है, ठीक है, और यहाँ पे किस पे बैलेंस्ड है, 58 सेंटीमीटर पे बैलेंस्ड है, ठीक है। यहाँ पर एक चाकू की मैंने एज रखा जो कि 58 सेंटीमीटर पे ये पूरा मैंने चाकू ऐसे ऊपर रखा हुआ और स्केल रखी हुई है और वो पूरा बैलेंस हो रखा है, ठीक है। अब क्या कह रहा है, मैंने weight of 20 gram force is suspended from one end. अब यहाँ पे अगर मैं 20 ग्राम फोर्स सस्पेंड कर दूं, ठीक है, फ्रॉम वन एंड, ठीक है, तो बोल रहा है draw a diagram of an arrangement. तो देखिए ये मैंने डायग्राम यहाँ पे बना लिया। तो देखिए ये डायग्राम काफ़ी अच्छा, पहली बार इतना अच्छा स्मार्ट सा डायग्राम मेरा बना है। तो ये डायग्राम मैंने यहाँ पे बना चुका है। तो देखो अब देखिए क्या कह रहा है, what is the weight of the ruler. हमेशा याद रखना बच्चों, मैंने आपको इंट्रोडक्शन में भी बताया है कि जो वेट ऑफ द रूलर होता है ना, वेट हमेशा रूलर के मिड पॉइंट पे लगता है। हमेशा वेट ऑफ द रूलर अगर की बात कर रहा है वेट ऑफ द रूलर, तो हमेशा मिड पॉइंट पे लगता है, ठीक है। तो मतलब मिड पॉइंट पे मैं कुछ सस्पेंड करूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे कोई, मैं यहाँ पे कुछ मास सस्पेंड करूंगा, ठीक है। तो देखो ये मेरा भी क्या हो गया, वेट ऑफ द रूलर हमेशा मिड पॉइंट पे लगता है, मैंने आपको इंट्रोडक्शन में बताया। तो देखिए अब इसको सॉल्व करते हैं। तो देखिए यहाँ पे अगर मैं यहाँ से नीचे इस पे वेट लगाता हूँ तो ये भी इक्विलिब्रियम का केस है, anti clockwise movement equals to clockwise movement. तो देखो एंटी क्लॉकवाइज मूवमेंट में यहाँ से 58 से यहाँ तक कितना है डिस्टेंस, तो देखो 58 से यहाँ तक का डिस्टेंस कितना है बच्चों, 58 माइनस 50 कितना हो जाएगा यहाँ पर 8 सेंटीमीटर हो जाएगा। तो देखो मूवमेंट ऑफ फोर्स, तो यहाँ पे इसका वेट, तो यहाँ पे वेट को लेट वेट ऑफ रूलर को मैं एक्स ले लेता हूँ। तो देखो यहाँ से यहाँ तक का जो रूलर का जो वेट है वो हमेशा मिड पॉइंट पे लगता है। तो देखो एक्स वेट जो है मेरे पे फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस, तो फोर्स कितना हो गया मेरा, वेट जो हो गया मेरा एक्स हो गया, परपेंडिकुलर डिस्टेंस यहाँ से यहाँ तक आठ इक्वल्स टू, अब यहाँ से यहाँ तक का परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितना है बच्चों, हंड्रेड माइनस अगर मैं फिफ्टी एट करता हूँ तो देखिए अगर मैं हंड्रेड माइनस फिफ्टी एट करता हूँ तो कितना आ रहा है, यह आएगा बच्चों मेरे पे फोर्टी टू तो देखो यहाँ से यहाँ तक के डिस्टेंस कितनी है? फोर्टी टू सेंटीमीटर तो देखो, और वेट कितना है मेरे पे यहाँ पे? ट्वेंटी ग्राम फोर्स तो देखो, मैं सीधे सीधे यहाँ पर force into perpendicular distance equals to force into perpendicular distance. तो फोर्स यहाँ पे मेरा वेट ऑफ़ रूलर कितना मैंने एक्स ले लिया, परपेंडिकुलर डिस्टेंस यहाँ से यहाँ तक कितनी है? एट सेंटीमीटर है। अब इस केस में फोर्स कितना है बच्चों? ट्वेंटी ग्राम फोर्स। यहाँ पे भी मैं ग्राम फोर्स लगा लेता हूँ कि ग्राम फोर्स से ग्राम फोर्स कट जाएगा। इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितनी है? फोर्टी टू। तो देखिए जो मेरा एक्स आने वाला है वो आ जाएगा forty two into twenty upon eight, ठीक है। तो इसको आप सॉल्व करना, तो देखो x की वैल्यू कितने आ जाने वाली है बच्चों? 105 ग्राम फोर्स। तो देखो जो मेरे पे जो वेट आ जाएगा इस रूलर का वो आएगा 105 ग्राम फोर्स। देखो बहुत ही इंपॉर्टेंट है बच्चों, वेट ऑफ the ruler हमेशा मिड पॉइंट पे लगता है, ये याद रखना। वेट ऑफ the ruler हमेशा मिड पॉइंट पे लगेगा, ये याद रखना बस, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो देखो x की वैल्यू आ गई मेरी 105 ग्राम फोर्स। नेक्स्ट करते हैं।